बजट है 2000 रुपे एंड एकदमी बड़िया सा ब्लुटूथ स्पीकर चाहिए घर के लिए या फिर कहीं पे भी आपने केरी करना उसे 24 एमेच के बैटे के साथ ही काफी बड़िया सा बैटे वेकप हमें सकंदे मिल जाता है अब इसकी जो पोर्ट्स हैं उसको चेक करें तो Micro SD Card Slot मिल जाती है Micro USB होगी USB A, Mic Input ये सारी हमें पोर्ट्स मिल जाती है इसका जो बैस्पा लिंक है वो आपको डिस्क्रिप्शन बाक्स में मिल जाएगा अगले आगे बोट के स्टोन 620 दोजार रोप इसका करन प्राइज है और इसके अंदर हमें 52 mm का डूल ड्राइवर्स मिल जाता है वो है Type-C, USB A and Aux Port केबल्स हमें जो इंक्लूडड़ दे रखें इसके अंदर वो है Aux Cable and Type-C Cable इन बिल्ट माइक के साथ इन बिल्ट FM दे रखें इसके अंदर बट बेस इसकी नॉर्मल है बहुत ही ओवर पंची बेस नहीं कह सकता मैं अगले आगे पोर्ट्रोनिक्स के साउंड रम पी 2100 रुपेस का करन पैज और 57 mm का ड्राइवर साइज मिल जाएगा और्डियो और्पोट की बात करें तो 20 वार्ड की और्डियो और्पोट मिल जाती है में इसकेंदर 2000 mm की बैटे के साथ ही 6-7 घंटे तक का प्लेटाइम मिल जाएगा यह स्प्लैश रिजिस्टेंट है और इसकेंदर हमें चार पोर्ट मिल जाती है आउक्स की, यूएसबी ए, टाइप-सी ए, टाइप-सी कार्ट स्लोट टाइप-सी केबल हमें साथ में मिल जाएगी बॉक्स की और इसकेंदर भी हमें इन-बिल्ड माइक और इन-बिल्ड एफम दे रखा है इससे पहले जो हमने स्पीकर देखना वो बेस के मामले में विल्कुली नॉर्मल सा था बट इसकी जो बेस है ना वो बहुत ही जादा अच्छी है दो बेस रेडिटर्स मिल जाते हैं पावरफुल बेस मिल जाएगी आपको और बेस के बाद आजाते हैं वोकल्स और टैबल्स तो वो भी हमें इकदम ही क्लियर मिल जाते हैं इसकेंदर औल बटन केंटोल्स हमें इसकेंदर भी दे रखे हैं बड़िया स्पीकर आप इसे भी जरूर कंसेडर करो नेक्स्ट इस जेब्रोनिक्स के फीस्ट नाइटीवन दोजार उपे करन प्राइस 165 mm का डाइवर साइज मिल जाता है जो कि इस प्रेट के बागी सबी स्पीकर के कंपेरिजन में सबसे बड़ा ड्राइवर साइज है 24 वाट के आउटपूट जिससे हमें बहुत ही थंपी एंड एकदम भी पंची बेस मिल जाएगी Bluetooth का 5&1 वर्जिन दिया गया 6 घंटे तक का बैटरी बैक मिल जाएगा एट 50% वाल्यूम एंड इसकेंदर में पांच पूर्ट मल जाती है AUX 6.3 mm इंपूर्ट, USB, micro USB, micro SD कार्ट स्लॉट AUX और micro USB के बन हमें साथ में दे रख की है Inbuilt Mic and Inbuilt FM Inbuilt Mic के साथ ही FM भी हमें इसकेंदर दे रख है Sound Quality इसकी बहुत ही जाधा बड़ी है इतनी बहतरी है कि अगर आप इसे 100% वाल्यूम पर भी यूज करते हो ना आपको distortion बिलकुल फिल नहीं होगी एकदमी thumping and bungee bass है इसकी all button controls मल जाते हैं इसके अंदर RGB light effect भी दे रख है Totally worth it है आप इसे भी ज़रूर consider करो और जो मेरे recording is spread के सबसे बहतरीन speakers रहेंगे आपके लिए वो है GBL के go-to दो जार रुपिस का current price है और इस spread के recording totally worth it speakers है आपके लिए 69,000 के करीविस की रेटिंग्स मिल जाती है 40 mm का driver size है 3 watt की audio output 730 mmH की better capacity 5 खंडे तक का playtime मिल जाएगा IPX7 rating के साथ इस के अंदर हमें दो ports मिल जाती है AUX and micro USB और ये दोनों केबल्स हमें साथ में दे रखी हैं box के Metal की grill मिल जाएगी Inbuilt mic दे रखा है इस के अंदर देखो इसकी भी जो bass, sound and vocals and rebels होगा रहना सब कुछ आपको एकदमी clear मिलेगा Bass radiator के साथ काफी अच्छी bass मिल जाती है में इसके अंदर उसके बाद highs, mids, vocals सब कुछ आपको एकदमी clear दे रखा है और ये speaker voice assistant की support के साथ मिलेगा आपको All button controls के साथ आपको इसके अंदर भी option दिया गया है तो totally worth it speakers है आप इसे जरूर consider करो इसका भी जो best by link है वो आपको description box पर मिल जाएगा देखो जो इस पर रेट के अंदर सबसे बहतरी इन 5 options है न speakers के वो मैंने आपको इस वीडियो के अंदर बता दी है अब आपको इन 5 आपे से जो भी speaker सबसे बढ़िया लगते है न just go with that option and answer related अगर आपकी कोई भी query है तो please उसे भी आप comment section में mention कर दे that's all for this video guys thank you for watching the video peace out